और इदर गाजा में इस्राइल के तावाटोर्ड हमलों के बीच इरान ने बड़ा धमाका किया है इरान ने र्वेगिस्तानी स्पेस पोर्ट से ऐसा रॉकेट अंतरिक्ष में लॉच्च किया है जिसने इस्राइल और अमेरिका दोनों को बहुत ज्यादा टेंशन में डाल दि स्टेइस में पहुँची खामनेई की सेटेलाइट मिसाई अंतरेक्ष से देखेगा जमीन पर दहलाएगा इरान आईडी एफ का दक्षरी लिवनान में पचपन रॉकेट थमाका नसरल्ला ने खोल दिये कत्यूश्रा रॉकेट के छे सो गुदा इसराइल अब अंधा धूंद हमले कर रहा है गाजा में हमास लड़ाकों को दोड़ा दोड़ा कर मार रहा है लिबनान में हिजबुल्ला लड़ाकों को बारूती धमाके से दहला रहा है लेकिन नेतरियाहू आर्मी के लिए टेंशन देने वाला मेसेज तेहरान से आया है इस्राइल का कच्चर और सबसे बड़ा दुश्मन बहुत बड़े वार के लिए रेडी हो रहा है स्पेस से इस्राइल को देहलाने का रोड मैप खामनेई के चॉप कमांडर्स ने बनाया है ये ऐसा वाल प्लैन है जिसकी काट ना तो अमेरिका के पास है ना ही इस्राइल के पास खामनेई के इस टेरर की पूरी डिटेल तेल अवीब तक पहुँच चुकी है खामनेई की इस ग्रिन फाइल के सिक्रेट्स क्या क्या हैं आपको दिखाएं उसे देखने के पहले वाल जोन में मचे बारूदी घमसान की तस्वीरे भी देखते रहिए यहां इस्राइलों की आंधी और रोकेटों का तुफान आसमान में दिखाएंगे रहा है पहले इस्राइल डिफेंस फोर्स की मार दिखिए यह हमला एक छटके में पच्पन रोकेट थमाके का है इस्राइल ने हिद्बुल्ला के वार हेटकोटर को बारूद से पाठकर कई लड़ाकों को खबर में पहुचा दिया है गाजा सिटी में हमास के छिकाने पर हमले के कुछी दिर बाद इस्राइल के अशकलोन में दो रोकेट दागे गए हैं गाजा पटी से दागे गए दोनों रोकेट में से एक को एर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया वहीं दूसरा रोकेट समंदर में जा गिरा हेजबुल्ला और हमास दोनों से अकेले जंगलर रहे इस्रेयल का सबसे बड़ा खत्रा अब स्पेस से आने वाला है जहां इरान ने पूरी ताक्त लगा रखी है इरान ने रिवलुशनरी गार्ड रिसर्च सेटिलाइट को स्पेस में भेज दिया है RGC का बनाया रॉकेट स्पेस में रिसर्च सेटिलाइट के नाम से भेजा गया है इरान के चामरान वन सेटिलाइट की जो डिटेल सामने आई है उसके मताबिक चामरान वन सेटिलाइट का वसन 6 किलोग्राम है ये अंतरिक्ष में 550 किलोमिटर की कक्षा में सफलता पुरुब कोचा है चामरान वन का मिशन, स्टेज, हार्डवेर और सौफ्टवेर का टेस्ट करना है स्पेस में इरान का पाउरफॉल होने का मतलब इसराइल की मुसीबत है इरान ने हाल के दिनों में लगातार 13 सेट्रिलाइट लौँच किया है जनवरी 2024 में इरान ने 15 दिनों के भीतर 2 सेट्रिलाइट लौँच की थी इरान के सिमनान में इमाम खुमेनी स्पेस पोर्ट से ये लौँचिंग की गई थी जिन सेटिलाइट को स्टेस में भेजा गया था, उनके नाम महदा, केहान टू और हथ वन बताया गया था जबकि इस्रेयल और पश्चुमी देशों ने इरान के स्पेस प्रोग्राप को बलिस्टिक मिसाइलों को अचूक और ज्यादा घातक बनाने वाला शाड़यंतर करार दिया अमेरिका ने इरान के सेटिलाइट लाँचिंग का मुद्ध स्ट्रक्षा परिशद में भी उठाया मगर इरान के बलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर लगा स्ट्रक्राप का बैन अक्चूबर 2023 में खक्म हो गया था बैन हटने के बाद से इरान ने अंतरिक्ष में खुद को पाउरफुल बनाने का तुपानी मिशन शुर कर दिया इरान के स्पेस वार प्लैन में चीन खुलकर साथ खड़ा है इरान ने खुफिया जानकारी जुटाने को लेकर चीन के साथ एक बड़ी डील बीते अगस्त महीने में की थी तक वाशंटन पोस्ट ने पश्वी तुरक्षा अधिकारियों का हवाला देते हुए बताया था कि इरान ने दो चीनी सेटलाइट कमपनियों के साथ रूज से भी बड़ी साज़ितारी की है इस डील में इरान की इसलामिक रिवोलोशनरी गार्ट्स को चीनी कमपनिया तकनी की सहयोग देंगी आई यार जीसी और इमोर्ट सेंसिंग सेटलाइट टेकनलोजी को एक्सपर्ट कमपनिय के साथ लेन दिन होगा बिक जील का मकसद इसरेल और मिडिल इस्ट में सेने टार्गेट्स की हाई रिजोलूशन निगरानी है चीन के साथ इरान की जील ने अमेरिका इसरेल के साथ ये औरोप की धुक्तों की बढ़ा दी है वाशंग्टन पोस्ट की रिपोर्ट में इरान चीन की डील के खतरों का जिक्र किया गया है रिपोर्ट में चेतावनी दी गई है कि समझोते के जरीए इरान को अपनी बलिस्टिक मिसाईल को चार्गेट तक सचिक तरिके से पहुँचाने में मदद मिलेगी साथ एरान अपने उपर हुए मिसाईल हमलों को लेकर भी अलर्ट रहेगा इसके अलावा इरान अपने शर्टरीय सहयोगियों जैसे यमन के खोतीवी द्रुहियों और सिरिया और इराक में विविन संगटनों के साथ सेटलाइट से मिले खुखिया जानकारी साचा करेगा जो अमेरिका के सैने ठिकानों और कारो बारे जहाजों के लिए बरवादी का सबब बनेगा अमेरिका अपने किसी भी नागरिक की मौत का बदला कैसे लेता है इसके गवा एक दो नहीं कई मुल्क है अमेरिका के मार च्छिल चुके इराक को देख रीचे 20 साल तक सुपर पाउर का ताब च्छिल चुके अफ़गानिस्तान को देख लीचे अमेरिका दुश्मन को तब तक मारता है जब तक वो बेदम ना हो जाए बेदम होने के बाद भी कोई दुश्मन से रूठाता है तब सुपर पाउर एजम बम बरसाता है फिलहाल ये खतरा एरान पर है क्योंकि एरान इसरेल से इसमाईल हानिया का बदला लेने के लिए फटफड़ा रहा है चीन और रूस की इश्रह पर अमेरिका को आँख दिखा रहा है लेकिन युद्ध के हालात में इरान का साथ कौन देगा इसकी कोई गैरेंची नहीं है चीन ने इरान को अपने सस्ते और काम चलाओ हत्यारों की सप्लाई के सिवाएं कभी साथ नहीं दिया है वहीं अमेरिका इस जेल को हत्रह से मदद पहुँचाता है हमास पर बरस रही मिसाइले हूँ, हिजबुल्ला के अड़े पर फट रहे रॉकेट हूँ या फिर होती वी द्रोहियों को दहला रहे है जंगी जेट ये सभी हत्यार मैज इन अमेरिका ही स्पेस में भी अमेरिका ही सुपर पाउर है जिसकी अपनी स्पेस आर्मी है अमेरिकी सेचलाइट भी दुनिया में बेजोड माने जाते ही